आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे होंगे, इनका नाम है vaibhav gehlot और जो राजस्थान के वर्तमान चीफ मिनिस्टर हैं, मुख्यमंत्री हैं, ashok gehlot के बेटे हैं और ये भी राजनेता हैं, पॉलिटिशियन हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं, एक सामान्य जानकारी इनके बारे में देख लेते हैं। कुछ और पिक्चर आप लोग देखिए अपनी स्क्रीन पर। ये आप देख रहे हैं ashok gehlot हैं, इनकी पत्नी है, यानी कि वैभव की माता पिता है ये। और आप देखेंगे कि इनकी अगर हम लोग पत्नी की बात करें तो ये आप लोगों को इनकी पत्नी दिखाई दे रही है, ये vaibhav gehlot दिखाई दे रहे हैं और इनका संबंध राजस्थान से है। देखिए हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप देखेंगे ये राजस्थान है। जयपुर इसकी राजधानी है, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है। राज्यों में गुजरात हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, हरियाणा और पंजाब से लगती है। क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है आपका कौन? राजस्थान। 3,42,239 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। विधानसभा में 200 सीटें हैं, राज्यसभा में 10 सीटें हैं, लोकसभा में आपको 25 सीटें देखने को मिलेंगी राजस्थान में। तो इनका पूरा नाम vaibhav gehlot है, ये हिंदू धर्म है इनका। और जाति की बात करें तो पिछड़ा समुदाय माली जाति से आते हैं, ओबीसी वर्ग से हैं। क्योंकि हमारे देश में जब भी किसी व्यक्ति के बारे में बात होती है तो उसकी जाति धर्म पहले देखा जाता है। वैभव का जन्म 2 जून 1980 को हुआ था जोधपुर राजस्थान में। इनके पिता ashok gehlot राजनीतिज्ञ हैं। इनकी माता का नाम सुनीता गहलोत गृहिणी है। इनकी पत्नी का नाम हिमांशी गहलोत है। इनकी एक बेटी भी है, कसुनी गहलोत उनकी बेटी का नाम है। अगर इनकी शिक्षा की बात करें तो वायुसेना का बाल भारती स्कूल नई दिल्ली से इन्होंने शिक्षा ली हुई है। कॉलेज पढ़ाई I L S college of law Pune से ली हुई है। इन्होंने कानून में स्नातक किया हुआ है, एल एल बी किया हुआ है, तो आप कह सकते हैं कि काफी पढ़े लिखे भी हैं। एक बिजनेसमैन है और राजनेता हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े हुए हैं, I N C से। और अगर कांग्रेस की बात करें तो एक पुराना राजनीतिक दल है। 28 दिसंबर 1885 में इसकी स्थापना हुई थी देश की आज़ादी के लिए और उस समय इसके पहले अध्यक्ष थे डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी। इसके संस्थापक थे ए ओ ह्यूम। आगे चलकर ये राजनीतिक पार्टी बन गया था, ठीक है। अगर इनकी राजनीतिक यात्रा की बात करें तो 2004 में इन्होंने युवा कांग्रेस में शामिल हुए थे। 2004 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हुए थे। और आप देखेंगे उनके पिता ashok gehlot ने उन्हें 2009 और 2014 में अपने राजनीतिक अभियान का प्रबंधन करने के लिए सवाई माधोपुर और झालावाड़ भेजा था। 2014 में राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सचिव के रूप में भी काम किया इन्होंने। 2018 में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी में शामिल किया गया इन्हें। और आप देखेंगे जोधपुर निर्वाचन क्षेत्र से 2019 में लोकसभा का चुनाव भी लड़ा था, लेकिन हार गए थे चुनाव ये।
और आप देखते हैं कि लोकसभा चुनाव की अगर हम लोग बात करें तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए अगर आपको लोकसभा का चुनाव लड़ना है। और इनका चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो, हो गई होगी तो वोटर सूची में आपका नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने जाते होंगे। और ये चुनाव करवाता कौन है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। और आप देखिए 25 जनवरी 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। 25 जनवरी को आप लोग मतदाता दिवस भी मनाते हैं। और हेडक्वार्टर नई दिल्ली हो गया। इसके पहले मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन थे। कौन? सुकुमार सेन थे। ठीक है, तो ये शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं, एक शॉर्ट जानकारी किसकी है? vaibhav gehlot की है, ashok gehlot के बेटे हैं। आगे इनका राजनीतिक सफर किस तरह का रहता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और उसके लिए सबसे अच्छी बात यही रहती है कि आप लोग न्यूज़पेपर से जुड़े रहा करिएगा, न्यूज़ देखते रहा करिएगा। और आपके पास स्मार्टफोन भी है तो आप लोग देश दुनिया के बारे में खबरें रखते रहते हैं। और किसी के बारे में अगर जानने की दिलचस्पी है तो आप लोग उसका नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे।